तो आज मैं आपको बताऊंगा Hotel और रेस्टोरेंट में lemon chicken kaise बनाया जाता है। एकदम ऑथेंटिक रेसिपी आपको lemon chicken बनाने की बताने जा रहा हूं। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके देखिए, शायद ही आपने इतना Tasty चिकन कभी खाया होगा। और जो भी नए व्यूअर्स यार पहली बार चैनल पे है ना, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो मेरे पुराने प्यारे से व्यूअर्स हैं ना, वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से रेसिपी शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हमें लेमन चाहिए होगा चिकन बनाने के लिए। तो लेमन के जो बाहर के छिलके होते हैं ना, ग्रेटर की सहायता से आपने उनको निकाल लेना है। ये देखिए, ऐसे ग्रेट कर लेना है। ये छिलके आपने lemon chicken में यूज़ करने हैं। और ये जो हमारे पास लेमन बच गया ना, इसका आपने जूस निकाल लेना है। ये देखिए, इसका आपने जूस निकाल के lemon chicken में इसका जूस यूज़ करना है। तो इसके बाद हमें चिकन चाहिए होगा। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम Boneless Chicken लिया है। आप विद बोन चिकन का यूज़ कर सकते हैं lemon chicken बनाने के लिए। सबसे पहले इसको मैरिनेट करेंगे। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया इसमें। थोड़ी सी आपने इसमें कूटी हुई काली मिर्च डालनी है। Lemon juice डालेंगे, एक नींबू का रस आपने इसके अंदर निचोड़ देना है। इसके बाद इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब इन सबको आपने चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फर्स्ट मैरिनेशन करने से चिकन के अंदर जो स्मेल वगैरह होती है वो खत्म हो जाती है, और दूसरा नमक मिर्ची का टेस्ट चिकन के अंदर तक चला जाता है। तो 30 मिनट तक आपने चिकन को फर्स्ट मैरिनेशन में छोड़ देना है। फिर एक पैन लेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाए तो आपने इसमें एक तेज पत्ता डालना है, एक बड़ी इलायची, तीन से चार आपने इसके अंदर छोटी इलायची डालनी है। इनको ज़्यादा तिड़काना नहीं है, इनको गर्म नहीं करना है। साथ में आपने इसमें रफली कटा हुआ प्याज डाल देना है। तो एक बड़ा प्याज लेना आपने, उसको रफली काट के डालना है। और सात से आठ आपने इसमें लहसुन की छीली हुई कलियां डाल देनी है। साथ में आपने अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, उसको भी रफली काट के डाल देना है। तीन यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची डाली है, हरी मिर्ची को आपने बीच से काट के डालना है। और ये मैंने काजू रखे हैं आधे घंटे से भिगो के गर्म पानी के अंदर, ताकि सॉफ्ट हो जाए जल्दी। तो बारह से पंद्रह आपने काजू लेने हैं और बारह से पंद्रह आपने काजू डाल देने हैं। मैं काजू टुकड़ा का यूज़ कर रहा हूँ। थोड़ा सा आपने हल्दी पाउडर डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा, ताकि जो लेमन का कलर होता है ना येलो सा, वो कलर आ जाए। और गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में इनको थोड़ा सा पका लेंगे, ताकि प्याज के अंदर जो एक कच्ची स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाए। तो प्याज के लिए हम इनको थोड़ी देर के लिए पका रहे हैं यहाँ पे। तो ये देखिए, प्याज यहाँ पे थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। अब इसके अंदर आपने ना पानी डाल देना है। तो एक सूप बॉल भर के मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। पानी डाल के आपने इनको बारह से पंद्रह मिनट तक बॉईल करना है। अब इनको बॉईल तो करते हैं ताकि हर चीज़ सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि इसके अंदर हमने अदरक, काजू, प्याज हर चीज़ डाली है ना, तो इनको सॉफ्ट करने के लिए बॉईल किया जाता है। तो बारह से पंद्रह मिनट तक आपने इनको बॉईल करना है। देखिए बॉईल आ चुका है। अब इसके बाद गैस की फ्लेम एकदम लो कर दीजिए और इनको कवर कर दीजिए और एकदम लो फ्लेम में इनको बॉईल होने दीजिए। तो ये देखिए, इनको बॉयल होते हुए बारह मिनट हो चुके हैं। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर जो तेज़ पत्ता और बड़ी इलायची डाली है ना, उनको निकाल देना है, नहीं तो ग्रेवी के कलर को ख़राब करेंगे वो। और जो छोटी इलायची है ना, उसको आपने ग्रेवी के साथ ही पीस देना है। तो गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इनको आपने ना एकदम ठंडा कर लेना है। ठंडा करके ही ग्राइंड कीजिएगा।
तो देखिए यहाँ पे मेरे जो इंग्रेडिएंट्स है वो ठंडे हो चुके हैं। इसके बाद आपने इसी पानी के साथ इनको ग्राइंड कर लेना है, एकदम स्मूथ पेस्ट बना देना आपने इनका। ये देखिए ऐसे। तो ये हमारी lemon chicken के लिए जो ग्रेवी है वो बनके तैयार हो चुकी है। आपकी ग्रेवी ना दरदरी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह से आपने lemon chicken के लिए ग्रेवी बना के तैयार करनी है पहले। फिर एक पैन लेंगे और उसके अंदर आपने थोड़ा सा ऑयल डालना है। ऑयल को आपने थोड़ा सा गर्म कर लेना है। जैसे आपका ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए, गैस की फ्लेम आपने एकदम लो कर देनी है और ऑयल के अंदर आपने ना बटर डालना है। और ये Lemon grass है, Lemon grass को आपने ना एकदम फाइन चॉप करके डालना है। Lemon grass भी लेमन जैसा ही फ्लेवर देता है और Lemon grass से lemon chicken में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो Lemon grass को अपने बटर के साथ थोड़ा सा पका लेना है ताकि इसका जो फ्लेवर है वो एक्टिवेट हो जाए और Lemon grass जो वो सॉफ्ट हो जाए। फिर इसके बाद आपने ना मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देना है। और जब आप चिकन डालें ग्रिल करने के लिए तो गैस की फ्लेम आपने एकदम लो रखनी है। तो ये देखिए सारे का सारा चिकन यहाँ पे मैंने ग्रिल करने के लिए डाल दिया है। अब इसके बाद आपने गैस की फ्लेम बढ़ा देनी है और हाई फ्लेम में आपने चिकन को ग्रिल करना है। यहाँ पे हाई फ्लेम में तो करेंगे क्योंकि चिकन मॉइस्चर छोड़ेगा। अगर चिकन ज़्यादा मॉइस्चर छोड़ेगा तो पैन के अंदर पानी ही पानी हो जाएगा और चिकन अच्छे से ग्रिल नहीं हो पाएगा। तो ये देखिए हाई फ्लेम में यहाँ पे मैं चिकन को ग्रिल कर रहा हूँ यहाँ पे। तो इस तरह से आपने चिकन को पलटी करके ना ग्रिल कर लेना है दोनों साइड से। तब तक पकाना है चिकन को जब तक इसके अंदर जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म ना हो जाए। गैस की फ्लेम आप बीच में मीडियम कर सकते हैं, बीच में मीडियम, बीच में हाई कर सकते हैं। इस तरह से आप चिकन को यहाँ पे पका सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दीजिए ताकि चिकन के अंदर भी लेमन जैसा कलर आ जाए और हल्दी पाउडर को भी अच्छे से चिकन के साथ मिक्स कर लीजिए। आप हल्दी पाउडर मैरिनेशन के टाइम में भी डाल सकते हैं थोड़ा सा। जब मैरिनेशन करते हैं तो आपको यहाँ पे हल्दी पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए चिकन के ऊपर जो कलर है ना वो ग्रिल वाला कलर यहाँ पे आना शुरू हो चुका है। तो इसके बाद आपने ना यहाँ पे ग्रेवी ऐड कर देनी है। तो सारी की सारी ग्रेवी मैंने यहाँ पे डाल दी है। अगर आप ग्रेवी कम खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी ग्रेवी का यूज़ करें। नमक डाल दीजिए साथ में। तो आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने नमक डाला है। नमक आपने कम ही डालना है क्योंकि चिकन को मैरिनेट करते टाइम भी हमने चिकन के अंदर नमक डाला था। और ग्रेवी के साथ चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और गैस की जो फ्लेम है आपने मीडियम कर देनी है ताकि ग्रेवी जो वो छींटे ना मारे और पानी के यूज़ आपने अभी बिल्कुल भी नहीं करना है। और चिकन को आपने ऊपर से कवर कर देना है और सात से आठ मिनट तक एकदम लो फ्लेम में चिकन को पकने देना है। तो टोटल आठ मिनट मुझे चिकन को पकाते हो चुके हैं। और बीच बीच में आपने चिकन को ना हिलाते भी रहना है क्योंकि काजू का जो पेस्ट है ना वो पैन के नीचे चिपकता है। ऐसा नहीं कि आठ मिनट के लिए चिकन को छोड़ दिया और चिकन जल रहा है नीचे से, तो चलाना नहीं है चिकन को, बीच बीच में पलटा चलाते रहना उसमें। तो ये देखिए ग्रेवी जो है, ग्रेवी ने ऑयल यहाँ पे छोड़ दिया है। जैसे आपकी ग्रेवी ना ऑयल छोड़ना शुरू कर दे तो समझ लीजिएगा कि आपकी जो ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। इसके बाद आपने इसके अंदर पानी ऐड करना है। तो देखिए थोड़ा सा पानी डाला है मैंने इसमें क्योंकि lemon chicken की जो ग्रेवी होती है वो ज़्यादा पतली नहीं होती है, थोड़ी सी थिक ग्रेवी रहती है।
पानी डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और पानी डालने के बाद आपने चिकन को एक बार चेक कर लेना है कि चिकन पक गया है या कच्चा है। अगर आपको लग रहा है कि चिकन अभी थोड़ा कच्चा है, पूरी तरह पका नहीं है ना, तो चिकन को आपने फिर से ऊपर से कवर कर देना है। और चार से पाँच मिनट तक आपने चिकन को एकदम लो फ्लेम में फिर से पका लेना है ताकि चिकन जो है वो अच्छी तरह पक जाए। जो Boneless Chicken होता है ना, उसको पकने में बीस मिनट का टाइम लगता है। जो विद बोन चिकन होता है उसको पच्चीस से तीस मिनट का टाइम लग जाता है। तो ये देखिए अभी जो हमारा जो चिकन है ना वो अच्छे से यहाँ पे पक चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे कूटी हुई काली मिर्च। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए ये वो लेमन के छिलके हैं जिनको मैंने ग्रेट करके रखा था। साथ में आपने थोड़ी सी धनिया की डंठल चॉप करके डाल देनी है इसके अंदर, और एक टुकड़ा आपने बटर का डालना है और एक छोटा चम्मच आपने इसमें क्रीम डालनी है। और इन सबको आपने चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर के लिए पकने देना है ताकि लेमन के जो छिलके वगैरह है ना वो थोड़ा सा अपना फ्लेवर छोड़ते हैं और ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से चिकन के साथ मिक्स हो जाएं। तो तीस से चालीस सेकंड तक पकाने के बाद आपने ग्रेवी को ना एक बार टेस्ट कर लेना है। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी खट्टी कम लग रही है तो आप इसमें थोड़ा सा Lemon juice और डाल सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि लेमन के जो छिलके ना वो फ्लेवर छोड़ते रहते हैं।